देखिए आज के क्लास में हम लोग समझने जा रहे हैं factorial के बारे में, ठीक है। सबसे पहले ना इसका डिफिनेशन समझते हैं, लेकिन डिफिनेशन पढ़ने के पहले देखिए आपको बता देते हैं कि factorial जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। आपको permutation combination, binomial theorem, probability, statistics, ये सभी में आपको क्या चीज़ का ज़रूरत पड़ेगा, factorial का ज़रूरत पड़ने वाला है, ठीक है। तो सबसे पहले इसके बारे में हम लोग समझ लेते हैं। देखिए factorial होता क्या है, जब इसको डिफिनेशन पढ़ने से पहले ना देखिए आपको बताते हैं। जैसे मान लो कि factorial को सबसे पहले ना इसका सिंबल क्या है, तो ऐसे लिखो, जैसे फाइव का factorial लिख रहे हैं तो एक लाइन खींच के ना नीचे में ऐसे एक बिंदु लगा देना, इसको हम समझेंगे कि फाइव का factorial है। या जैसे फाइव का factorial ऐसे लिखना है तो इस तरह से भी दे सकते हैं। ऐसे आ, ये जो सिंबल है इसको factorial बोलेंगे, ये भी सिंबल को factorial बोलते हैं। ये दोनों में से ना कोई भी यूज कर सकते हो। अच्छा factorial मतलब देखिए यहाँ पे क्या है कि जैसे फाइव का factorial लिखना है तो आपको करना क्या है कि आपको लिख लेना है five into four into three into two into one. जैसे पाँच का factorial लिखना है तो आपको करना क्या है कि पाँच चार तीन दो एक, मतलब कहने का मतलब क्या है कि आप जो भी होल नंबर का factorial लिखना है। अच्छा देखिए factorial जो डिफाइंड होगा हमेशा होल नंबर के लिए डिफाइंड होगा। होल नंबर मतलब जीरो से zero one two three four ये सब। निगेटिव के लिए ना factorial डिफाइंड नहीं होगा। क्यों डिफाइंड नहीं होगा उसका रीजन भी हम लोग आज ही के क्लास में समझ लेंगे। तो फाइव का factorial क्या होगा, five into four into three into two into one. कहने का मतलब इसे एक छोटा होल नंबर लिखते जाना है और मल्टीप्लाई करते जाना है, ठीक है। कहाँ तक, तो वन तक, ठीक है। तो इसका वैल्यू कितना आ जाएगा, इसका मल्टीप्लाई करोगे तो वन ट्वेंटी आ जाएगा। सपोज that four का factorial निकालना है तो आप क्या करोगे, four into three into two into one. तो बहुत सिंपल है, फोर का factorial निकालना है तो फोर को किससे मल्टीप्लाई करो, उससे एक छोटा नंबर से, मतलब छोटा होल नंबर से, उससे छोटा होल नंबर से कहाँ तक ही जाएगा प्रोसेस, तो वन तक। कितना आ जाएगा, तो ये ट्वेंटी फोर आ जाएगा, ठीक है। तो I hope, देखिए यहाँ पे डिफिनेशन लिखा हुआ है, factorial of a whole number n whole number के लिए ही डिफाइंड है, ये ध्यान में रखना। factorial निगेटिव के लिए ना डिफाइंड नहीं है। तो factorial of a whole number is defined as the product of, देखिए प्रोडक्ट ऑफ, एक यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन हो रहा है, तो प्रोडक्ट ऑफ दैट नंबर, जैसे फाइव का factorial निकाले तो फाइव से प्रोडक्ट कर रहे हैं, तो product of that number with every whole number less than n. कहने का मतलब कि जैसे फाइव का factorial आपको निकालना है तो पाँच से कम जितना भी होल नंबर आ रहा है वो सबको मल्टीप्लाई करना है, कहाँ तक, तो टिल वन, वन तक ले जाना है, ठीक है। तो ये इसका डिफिनेशन हो गया factorial का, ठीक है। जैसे आपको बोला जाए कि आपको टेन का factorial निकालना है तो आप क्या करोगे, आप करोगे ten into nine into eight into seven into six five four three two one, सबको मल्टीप्लाई कर देना है, तो ये टेन का factorial होगा।
ठीक है, इतना क्लियर है। इसका डिनोशन क्या है या नोटेशन जो भी समझ लो। तो ए factorial के बारे में डिफिनेशन है। अब इसमें देखिए कुछ प्रॉपर्टी समझते हैं और ये भी समझेंगे कि जीरो का factorial होता है वन, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। जीरो का factorial वन कैसे आ जाता है ये हम समझेंगे। ठीक है, तो इसको समझने के पहले कि जीरो का factorial वन क्यों होता है, अगर आपको ये वीडियो ठीक लग रहा है, पसंद आ रहा है, तो आप इस पे सब्सक्राइब कर दीजिए और लाइक बटन को क्लिक कर दीजिए। ठीक है, क्योंकि इससे हम लोग को ना मोटिवेशन मिलता है। अब जितना इसको देखोगे और जितना शेयर करोगे, ठीक है, तो हमको भी वीडियो बनाने में ना मज़ा आएगा। ऐसे तो क्लास में हम लोग पढ़ाते ही है, लेकिन चलिए देखिए आगे हम लोग समझते हैं। इन जनरल आपको बताते हैं, अगर n का factorial लिखना है तो आप क्या लिखोगे, n into n minus one into n minus two into n minus three into, देखो एक कम करते जा रहे हैं, n का factorial जैसे अभी बताए थे कि फाइव का factorial क्या लिखा है, तो five into four into three into two into one. और जिस नंबर का factorial लिखना है वो नंबर उसे एक कम, उसे एक कम, उसे फिर कम, ऐसे वन तक ले जाना है। तो n का factorial लिखना है तो n into n minus one, n minus two, n minus three, तो कहाँ तक जाएगा, थ्री टू वन तक। ठीक है, तो ए n का factorial का आपके लिए n का factorial पूछे तो क्या लिख सकते हो, n into n minus one, n minus two, n minus three. अब देखिए इसका एक दो प्रॉपर्टीज है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, आगे हम लोग इसको यूज करेंगे। जैसे आपको फाइव का factorial लिखना है तो आप ऐसे भी लिख सकते हो five into four factorial. Five factorial लिखना है तो आप क्या करोगे, फाइव इंटू फोर factorial लिख सकते हो। क्यों, देखो फाइव का factorial बराबर फाइव इंटू, और यहाँ से यहाँ तक आप अगर देखोगे तो ये क्या लिखा हुआ है, फाइव को भी छोड़ दो तो ये लिखा हुआ है four factorial, four into three into two into one, तो फोर factorial. तो फाइव factorial को क्या लिख सकते हैं, फाइव इंटू फोर factorial, या इसको और क्या लिख सकते हैं, five into four into three factorial. Five into four into, आपको जहां तक इच्छा है वहां तक लिख के ना वहां पे factorial दे दो। ठीक है, जैसे सपोज है टेन factorial लिखना है तो इसको हम लिख सकते हैं टेन इंटू नाइन factorial. इसको इच्छा किया या जहां तक जरूरत है क्वेश्चन बनाने में ten into nine into eight, यहाँ तक factorial देके छोड़ दिए, क्योंकि यहाँ तक देके छोड़ दिए इसका मतलब एट इंटू सेवन इंटू आगे वन तक लिखा हुआ है। ठीक है, ten into nine into eight into seven factorial. तो ए पैटर्न समझ लो, टेन factorial को हम ऐसे भी लिख सकते हैं, ऐसे भी लिख सकते हैं, ऐसे भी लिख सकते हैं। ठीक है, इसके आगे और अगर चाहें तो सिक्स तक लिख के सिक्स factorial देके छोड़ सकते हैं। ठीक है, तो ये पैटर्न आप समझ लीजिए। इन जनरल अगर n factorial के बारे में बात करें तो इसको हम लिख सकते हैं n into n minus one factorial.
ठीक है, या ऐसे लिख सकते हैं n into n minus one, इसे एक छोटा और लिख लो तो एन माइनस टू लिख लो, यहाँ तक छोड़ दो n factorial, n minus two factorial तक। आवश्यकता के अनुसार ऐसे भी लिख सकते हैं n minus one, n minus two, n minus three factorial. N factorial को ऐसे भी लिख सकते हैं, ऐसे भी लिख सकते हैं, इस तरह से भी लिख सकते हैं। ठीक है, इतना समझ में आ गया। अब देखिए इसके बाद हम लोग प्रूफ करेंगे कि जीरो का factorial वन क्यों होता है। आपको ये याद रखना है कि जीरो का factorial कितना के बराबर होता है, वन के बराबर होता है। तो जीरो का factorial वन लिखने के लिए सबसे पहले कुछ और एग्जाम्पल करते हैं। आपको बोला जाए कि वन का factorial कितना होता है, तो आप बोलोगे कि वन होता है। वन का factorial तो वन तक ही ले जाना है। टू का factorial तो two into one, three factorial तो three into two into one, four factorial four into three into two into one तो हो जाएगा ट्वेंटी फोर। फाइव factorial तो five into four into three into two into one ऐसे लिखे तो हो जाएगा वन ट्वेंटी। या इसको हम ऐसे भी लिख दे फाइव इंटू फोर factorial, ये पहले से फाइव है और ये ट्वेंटी फोर था, ट्वेंटी फोर तो हो जाएगा वन ट्वेंटी। ठीक है, तो कोई भी देखिए अगर नेचुरल नंबर का factorial निकालना है तो आप आसानी से कैलकुलेट कर सकते हो, डेफिनेशन के अनुसार समझ गए। अब देखिए समझते हैं कि जीरो का factorial वन कैसे आ गया। इसको समझने के लिए जीरो का factorial वन कैसे आता है, इसको समझने के लिए अभी जो प्रॉपर्टी बताए थे एन factorial को लिखा जा सकता है n into n minus one factorial. ठीक है, एन factorial को लिख सकते हैं n into n minus one factorial. तो देखिए यहां से लिखा जा सकता है एन इक्वल टू या n minus one factorial equal to इतना बराबर n factorial divided by n। यहां से लिख सकते हैं इसको ना लेफ्ट साइड में लेके आए तो n factorial divided by n। कहने का मतलब क्या है, यहां से हम लिख सकते हैं जैसे थ्री factorial, तो आपको थ्री का factorial लिखना है तो यहाँ पे आप क्या करोगे, एक बढ़ा के इससे लिखोगे। यहाँ एन माइनस वन है तो यहाँ एक इससे ज़्यादा है, एन माइनस वन से एक ज़्यादा है कितना होगा, एन होगा। तो थ्री का factorial को हम लिख सकते हैं four factorial divided by four. Suppose that four factorial लिखना होगा तो आप लिखोगे five factorial divided by five. आपको लिखना होगा टू factorial, तो आप क्या लिखोगे three factorial divided by three. तो इसी तरह से आप जीरो factorial लिख के देखो, जीरो factorial, तो जीरो factorial कैसे लिखोगे, इससे एक ज़्यादा ले लो, यानी one factorial divided by one. तो वन factorial तो वन ही होता है, तो वन बाई वन मतलब वन, तो ये प्रूफ हो गया। तो आज के बाद ना ये याद रखना कि जीरो का factorial कितना होता है, वन के इक्वल होता है।
तो जीरो का factorial कितना याद रखोगे, वन होगा। वन का factorial वन वन होता है और जीरो का factorial भी कितना के बराबर होगा, वन के बराबर होगा। ठीक है, आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा कि जीरो का factorial वन क्यों होता है। देखिए इसके बाद हम लोग समझेंगे कि निगेटिव नंबर का factorial डिफाइंड क्यों नहीं है। ठीक है, इसमें क्या प्रॉब्लम हो गया, निगेटिव नंबर में क्या प्रॉब्लम हो गया, तो देखिए समझते हैं इसको। तो इसको मिटाते हैं। अब निगेटिव नंबर का factorial क्यों डिफाइंड नहीं है, यहाँ से ही आपको आंसर मिल जाएगा। सपोज दैट तुम माइनस वन का factorial निकालने का कोशिश करो, तो माइनस वन का factorial निकालोगे तो देखो इसमें क्या करना क्या है कि इससे एक ज़्यादा लेना है, तो जीरो का factorial माइनस वन से एक बड़ा ले लिए। ठीक है, जो भी यहाँ रख रहे हो उससे एक यहाँ पे बड़ा लेना है, एन माइनस वन रख रहे हो तो यहाँ पे एन लेना है, तो माइनस वन का factorial निकालना चाह रहे हैं तो इससे एक बड़ा ले लिए, माइनस वन से ज़्यादा कौन सा नंबर आएगा, जीरो, तो जीरो का factorial डिवाइडेड बाई जीरो। आप जानते हो कि कोई भी नंबर बाई जीरो ना अनडिफाइंड हो जाता है, कोई भी नंबर बाई जीरो क्या हो जाता है, अनडिफाइंड। तो माइनस वन का factorial डिफाइंड नहीं है, समझ में आ गया। अब जब माइनस वन का factorial डिफाइंड नहीं है तो माइनस टू का भी factorial डिफाइन नहीं होगा, क्योंकि माइनस टू का factorial निकालने का कोशिश करोगे तो ए आएगा माइनस वन का factorial और डिवाइडेड बाई माइनस वन। अब माइनस वन का factorial तो डिफाइन ही नहीं है, तो माइनस वन का factorial डिफाइन नहीं है तो माइनस टू का भी factorial डिफाइन नहीं हुआ। इसी तरह से माइनस थ्री का भी factorial डिफाइन नहीं है, मतलब निगेटिव नंबर के लिए factorial डिफाइन नहीं होगा। ठीक है, तो आई होप आपको समझ में आ रहा होगा। अब देखिए इस पे एक दो क्वेश्चन करते हैं। सपोज दैट आपको बोला कि ten factorial divided by eight factorial कितना होगा, आप कैलकुलेट करो। ठीक है, आपको क्या फाइंड करना है, ten factorial divided by eight factorial. तो आप कैसे फाइंड करोगे, तो आप फाइंड करोगे ten into nine into eight का factorial, ऐसे लिख के छोड़ दोगे, ten factorial divided by eight factorial, ten into nine into eight factorial divided by eight factorial, ये कैंसिल आउट हो गया, कितना आंसर हो गया, नाइनटी। ठीक है, और एक दो बेसिक क्वेश्चन लिखते हैं। सपोज दैट आपको बोले कि आप बताओ n factorial divided by n minus two factorial कितना होगा, तो आप क्या करोगे, एन factorial को लिख लोगे n into n minus one into n minus two factorial तक छोड़ दोगे। देखिए इसमें जो बड़ा है ना उसको हम लोग क्या करेंगे, आगे तक प्रोसीड कर देंगे। जैसे यहाँ पे टेन factorial टेन बड़ा था तो टेन को आगे तक प्रोसीड कर दिए, एट को छोड़ दिया, वैसे ही एट factorial को। इसमें क्या है कि एन बड़ा है कि एन माइनस टू बड़ा है, तो n is greater than n minus two, ए वाला ज़्यादा बड़ा है। तो ए जब बड़ा है तो हम क्या किए कि इसी को ना आगे तक इसको और छोटा करते करते लिख लिए, n, n minus one, n minus two factorial divided by n minus two factorial, ये दोनों कैंसिल आउट हो जाएगा, कितना आंसर हो जाएगा, n into n minus one.
तो इस टाइप से हम लोग क्वेश्चन करेंगे और नेक्स्ट क्लास में, ठीक है। तो आज इतना ही समझ रहने देते हैं। और आज का क्लास में अगर आपको factorial समझ में आ गया हो तो आप प्लीज़ इसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें और जितना से ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर करें, ठीक है।